भारत ने Mohali test जीत लिया है। Rohit Sharma की अगुवाई में टीम इंडिया ने Sri Lanka को एक पारी और 222 रन के बड़े अंतर से मात दी। टीम इंडिया की इस जीत के हीरो Ravindra Jadeja रहे। Ravindra Jadeja को इस शानदार प्रदर्शन के लिए प्लेयर ऑफ द मैच के अवार्ड से नवाजा गया। इस जीत के साथ ही भारत ने दो मैच की Test सीरीज में एक शून्य की बढ़त बना ली है। इससे पहले कप्तान Rohit Sharma ने टॉस जीतकर बल्लेबाजी करने का फैसला किया। टीम इंडिया की सलामी जोड़ी Rohit Sharma और मयंक अग्रवाल ने पहले विकेट के लिए बावन रन की साझेदारी की। मयंक ने तैंतीस रन बनाए, रोहित उनतीस रन बनाकर आउट हुए। वहीं Hanuma Vihari ने अट्ठावन रन की शानदार पारी खेली। अपना सौवां Test खेल रहे Virat Kohli ने पैंतालीस रन बनाए, जबकि ऋषभ पंत शतक से चूके। पंत ने सत्तानवे गेंदों का सामना करते हुए छियानवे रन की पारी खेली, जिसमें नौ चौके और चार छक्के शामिल रहे। निचले क्रम में Ravindra Jadeja ने नाबाद एक सौ पिछहत्तर रन की पारी खेली, जिसमें सत्रह चौके और तीन छक्के शामिल थे। इसके अलावा Ravichandran Ashwin ने इकसठ रन का योगदान दिया। भारत ने पहली इनिंग्स में आठ विकेट खोकर पाँच सौ चौहत्तर रन पर पारी घोषित की। इसके बाद बल्लेबाजी करने उतरी Sri Lanka की टीम पहली पारी में एक सौ चौहत्तर रन ही बना सकी। टीम की तरफ से पाथम निसंका ने सबसे ज्यादा इकसठ रन की पारी खेली, जिसमें ग्यारह चौके भी शामिल थे। बाकी कोई भी बल्लेबाज तीस का आंकड़ा पार नहीं कर सका। पहली पारी में Jadeja ने इकतालीस रन देकर पांच विकेट झटके। वहीं बुमराह और Ashwin ने दो दो विकेट हासिल किए। शमी को एक विकेट मिला। एक सौ चौहत्तर रन पर समेटने के बाद कप्तान रोहित ने Sri Lanka को फॉलो ऑन दिया और दूसरी पारी में भी मेहमान टीम की बल्लेबाजी फ्लॉप रही। पूरी टीम एक सौ अठहत्तर रन पर ऑल आउट हो गई। निरोशन डिकवेला ने नाबाद इक्यावन रन बनाए। वहीं भारत की तरफ से दूसरी पारी में Jadeja और Ashwin ने चार-चार विकेट झटके, जबकि शमी ने दो विकेट अपने नाम किए। टीम इंडिया की धमाकेदार जीत के बाद ट्विटर पर खूब हैशटैग्स चले। तो चलिए इस सिलसिले में अब आपको बताने जा रहे हैं भारत और Sri Lanka के बीच खेले गए तीसरे दिन के टॉप ट्विटर ट्रेंडिंग्स के बारे में। Ravindra Jadeja ट्रेंडिंग में सबसे टॉप पर रहे। Jadeja ने Mohali test में ऑलराउंड प्रदर्शन किया और टीम को जीत दिलाने में अहम भूमिका निभाई। Jadeja के शानदार प्रदर्शन पर एक यूजर ने लिखा, जो Jadeja ने किया है वो पिछले पचास सालों में किसी ने नहीं किया था। Jadeja अपनी पीढ़ी के महान ऑलराउंडर हैं। एक सौ पिछहत्तर रन और फाइव विकेट हॉल। ट्रेंडिंग में दूसरे नंबर पर Ashwin रहे। Mohali test में Ashwin ने बड़ी उपलब्धि हासिल की। उन्होंने भारत के लिए सबसे ज्यादा Test विकेट लेने के मामले में Kapil Dev को पीछे छोड़ दिया। Kapil Dev के नाम चार सौ चौंतीस विकेट दर्ज है। वहीं Ashwin के नाम अब चार सौ पैंतीस विकेट हो गए हैं। भारत के इस ऑफ स्पिनर की कामयाबी पर एक यूजर ने लिखा, बिना किसी शक के इस एरा के महान भारतीय Test क्रिकेटर हैं Ravichandran Ashwin. बहुत बधाई, क्या कमाल के खिलाड़ी हैं, चार सौ पैंतीस विकेट। दिलचस्प बात यह है कि Virat Kohli ने ऐतिहासिक कैच लपका। कोहली की कप्तानी में Ashwin काफी खेले हैं। Ashwin इस दशक के महान गेंदबाज और ऑलराउंडर हैं। ट्रेंडिंग में Jayant Yadav भी शामिल रहे। Mohali test में Jayant Yadav तीसरे स्पिनर के तौर पर खेले, लेकिन उन्हें एक भी विकेट नहीं मिला। Jayant Yadav के खराब प्रदर्शन पर एक यूजर ने रोहित पर निशाना साधते हुए लिखा, Rohit Sharma के लिए नफरत दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। Jayant Yadav को गेंदबाजी अटैक पर लाने की कोई जरूरत ही नहीं थी, जब जडेजा को ऐसा रिकॉर्ड बनाने के लिए सिर्फ दो विकेट की दरकार थी, जो पिछले डेढ़ सौ सालों में भी किसी से नहीं बन सका था। ट्रेंडिंग में Rohit Sharma चौथे नंबर पर रहे। रोहित का ये बतौर कप्तान पहला Test मैच था और अपनी कप्तानी में उन्होंने टीम इंडिया को जीत दिलाई। रोहित की तारीफ करते हुए एक यूजर ने लिखा, रोहित की कप्तानी में टीम इंडिया अब तक अजय है। जब से रोहित कप्तान बने हैं भारत एक भी मैच नहीं हारा है। बता दें कि भारत और Sri Lanka के बीच दूसरा Test मैच 12 मार्च से बेंगलुरु में शुरू होगा। ये मुकाबला डे नाइट Test मैच है जो पिंक बॉल से खेला जाएगा। इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है अविनाश ने। मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए दी Lallantop. शुक्रिया।